Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacy law and ethics का नेक्स्ट चैप्टर, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं narcotic drugs and psychotropic substances. ठीक है ना, ये इसको लेकर के, अच्छा नारकोटिक्स क्या होते हैं सब लोग अच्छे से जानते हो, नशीले पदार्थ, हीरोइन, कोकेन वगैरह, मॉर्फिन वगैरह, ठीक है ना। साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस कोई भी केमिकल जो हमारे बिहेवियर में चेंज ला दे, जैसे कि हम कह सकते हैं बिहेवियर में चेंज लाने से क्या मतलब है, जैसे कि लोग दारू पी लेते हैं और एक डरपोक सा भी इंसान होगा तो वो एकदम निडर हो जाता है, तो उसने हमारे ब्रेन में कुछ चेंजेस कर दिए, ठीक है ना, that is psychotropic substances. अच्छा, इनके ऊपर एक्ट और कुछ रूल्स लाए गए। क्या पर्पस था एक्ट और रूल लाने का? पहला रीजन सबको पता है, लोग नशा करते हैं उससे जिंदगियां खराब हो जाती हैं। दूसरा, नशा करने के बाद जो डर निकल जाता है और उसी निडरता में आदमी क्या करता है, कुछ क्राइम करता है। तो सोसाइटी के लिए दोनों ही कंडीशन में क्या है, अगर आदमी कामकाज नहीं करेगा, नशे में रहेगा तो दिक्कत है, ठीक है, क्राइम्स होंगे तो दिक्कत है। तो इनके बारे में नारकोटिक्स और साइकोट्रॉपिक्स सुन रखा है, सब कुछ है, कुछ रूल्स हैं, तारीखें हैं कुछ जो याद करनी है, बस उससे ज्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आओ शुरुआत करें इसकी हम लोग। तो narcotic drugs, narcotic drugs and psychotropic substance act, इसको लेकर के एक एक्ट बनाया गया, ठीक है ना, 1985 में। सबसे पहला क्वेश्चन तुम्हारा यही है जो तुमको याद होना चाहिए, 1985 में आया था ये, commonly referred to as NDPS act. तो शॉर्ट फॉर्म में हम लोग इसको क्या क्या करेंगे, NDPS Act, ठीक है ना। Is an act of the parliament of India that prohibits, prohibit मतलब रोकता है, ठीक है ना, in act of parliament of India, parliament of India में पास किया गया था, और ये एक्ट रोकता है लोगों को, अ पर्सन, ठीक है, the production कि आप मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे। अच्छा, मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे तो बनेगा कैसा, उसके लिए आपको लाइसेंस लेना होगा, ठीक है। आप प्रोडक्शन नहीं करेंगे, मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे, कल्टीवेशन नहीं करेंगे, उगाएंगे नहीं। पजेशन, आप अपने पास किसी भी टाइप का नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस रखेंगे नहीं विदाउट परमिशन, ठीक है ना। जैसे कुछ दवाएं वगैरह भी आता है तो डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन होता है बेटा, तब रख, कोई इंसान उसको खा सकता है, अदरवाइज नहीं खाएगा। बेचोगे नहीं, पर खरीदोगे नहीं, ट्रांसपोर्ट नहीं करोगे, स्टोरेज नहीं करोगे, कंजप्शन नहीं करोगे एनी नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस, ठीक है ना। कुछ नहीं करोगे जब तक कि अनटिल एंड अनलेस आपके पास वो काम करने की अथॉरिटी ना हो, आपके पास बाकायदा उसका लाइसेंस ना हो, आपके पास कोई वजह ना हो, ठीक है। अगर कोई खा रहा है नारकोटिक या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस तो पेशेंट होना चाहिए, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन में कुछ मेडिसिन खा सकता है, अदरवाइज आप बिना किसी वजह के ये सारे काम नहीं करेंगे, ठीक है। The bill was introduced in the Lok Sabha on 23 August 1985। Lok Sabha में लाया गया था 23 अगस्त 1985 में। It was passed by both the houses of parliament, है ना, पार्लियामेंट के दोनों जो सदन थे उनके द्वारा पास कर दिया गया। Receive assent from president Giani Zail Singh. Assent मतलब उन्होंने भी अपना दे दिया कि हाँ ठीक है सही है। On 16 September 1985 and came into force on 14 November 1985।
The NDPS Act has since been amended 4 times. उसके बाद से 4 बार ये अमेंड हो चुका है, इसमें बदलाव ला चुके हैं 1988 में, 2001 में, 2014 में और 2021 में। The act extended to the whole of the India, ये एक्ट पूरी इंडिया में लागू है। And it applies also all Indian citizen outside India, और ये जो इंडिया के सिटीजन है जो बाहर हैं कंट्री के, उनके ही लागू होता है ये, ठीक है ना। And to all persons on ships and aircraft registered in India, और चाहे कोई इंसान जहाज में बैठा हो या एरोप्लेन में बैठा हो उसके ऊपर भी लागू होता है, ठीक है ना। कानून के छोटे छोटे दाव पेच होते हैं जिससे आदमी निकल जाता है, तो सब कुछ कवर कर दिया इसमें। Okay, the narcotic control bureau was setup under, ठीक है ना। और बेटा ऑल पर्सन यानी कि अगर कोई एयरक्राफ्ट में बैठा है या जहाज में बैठा हुआ, चाहे वो किसी भी कंट्री का हो, लेकिन अगर इंडिया का रजिस्टर्ड जहाज में बैठा हुआ तो उसके ऊपर ये लागू होता है एक्ट, ठीक है ना। The Narcotic Control Bureau of India was set up under the act with effect from March 1986, है ना। नारकोटिक ब्यूरो जो कंट्रोल करेगा। The act is design to fulfil India treaty obligation under the single convention on narcotic drug, convention on psychotropic substances and United Nations Convention against illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances. Actually क्या है, ये बात बताने वाली है, नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा। कह रहा है इस एक्ट को डिजाइन किया गया था कि इंडिया पूरा कर सके, फुलफिल कर सके ट्रीटी, ट्रीटी ऑब्लिगेशंस जो इसने संधियां करी हैं विदेशों में जाकर के दूसरी कंट्रीज के साथ। क्या संधियां हुई हैं? अंडर द सिंगल कन्वेंशन जो मीटिंग वगैरह हुई है नारकोटिक ड्रग के ऊपर, कन्वेंशन ऑन, और किसके ऊपर मीटिंग थी ये? साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस के ऊपर, and United Nation convention against illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances. Illicit गैर कानूनी ट्रैफिक जो हो रहा है नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस का, इसको रोकथाम के लिए इसको कैसे इंडिया करेगा, उसके तहत ये सेटअप एक्ट लाया गया। There are 6 chapters and 83 sections in NDPS Act, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आ सकता है, बस जानना है हमें कि 6 चैप्टर हैं इसके अंदर, हर चैप्टर में एक अलग-अलग बात होती है और टोटल मिलाकर के 83 सेक्शंस है। क्लियर है? अब इसके अंदर बेटा कुछ डेफिनेशंस हैं, जैसे कि अपने सिलेबस में मेंशन है कुछ डेफिनेशंस। अब कौन सी डेफिनेशंस है एग्जैक्टली नहीं बोली गई हैं, तो खास खास डेफिनेशन जैसे कि एडिक्ट, हम कहते हैं यार वो एडिक्ट हो गया है, तो इस एडिक्ट से आप क्या समझेंगे? एडिक्ट का मतलब है a person who has dependence on any narcotic drug और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस। अगर कोई इंसान किसी के ऊपर डिपेंड हो गया है और वो नारकोटिक ड्रग है या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस है तो उसको हम एडिक्ट कहेंगे। कैनबिस या हेम्प, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब कई तरीके से हम लोग देख सकते हैं। चरस, that is the separated resin, चरस जो होता है जो पेड़ में से रेजिन के तौर पे निकाल लिया गया है, इन what ever form, वो किसी भी रूप में हो, वेदर क्रूड चाहे वो रॉ फॉर्म में हो, और प्यूरिफाइड और ऑब्टेन्ड फ्रॉम, ये लाइन इसी के आगे है, obtained from the cannabis plant, या ऑब्टेन किया गया है कैनबिस प्लांट से, and also include concentrated preparation and resin known as hashish oil और लिक्विड हशीश, ठीक है ना। ये थोड़ा सा सेटिंग में गड़बड़ हुआ है, और लिक्विड हशीश किसी भी रूप में हो, तेल के रूप में, पाउडर के रूप में, प्यूरिफाइड रूप में हो, कच्चे मतलब रॉ हो, पेट से डायरेक्ट निकाला हुआ, किसी भी रूप में होगा वो इस कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। कोई भी चरस हो, कैसा भी गांजा हो, चरस गांजा, that is the flowering और फ्रूटिंग टॉप। गांजा क्या होता है? जनरली फूल होता है। Of the cannabis plant excluding the seed, seed नहीं काउंट किए जाएंगे एंड लीव्स काउंट नहीं किए जाएंगे when not accompanied by top. ठीक है ना, अगर सीड और पत्ते टॉप, फ्लावरिंग और फ्रूटिंग टॉप के साथ हैं तो काउंट किए जाएंगे, अगर टॉप नहीं है तो काउंट नहीं किए जाएंगे। By whatever name they may be known और डेजिग्नेटेड, चाहे फिर इसको हम किसी भी नाम से बुलाएं, है ना, बाहर हम बोलते नहीं गांजा नहीं कुछ और है, ऐसा नहीं, किसी भी नाम से बुलाएं वो गांजा, ठीक है ना, वो भी कैनबिस के अंदर काउंट किया जाएगा। ठीक है, आगे आते हैं। तो कैनबिस के अंदर एक तरह से हम देख सकते हैं कि जो भी प्लांट्स हमारे कैनबिस से मिल रहे हैं, जो भी पार्ट्स हमें कैनबिस से मिल रहे हैं, एनी मिक्सचर विद और विदाउट एनी न्यूट्रल मटेरियल, कोई भी मिक्सचर हो जिसके अंदर न्यूट्रल मटेरियल हो, चाहे न्यूट्रल मतलब जिसका कोई रोल नहीं है, ठीक है, of any of the above forms of cannabis, cannabis के ऊपर ही कोई भी रूप और वो किसी मिक्सचर में पड़ा हुआ है, अकेला ना होकर के किसी के साथ मिलाया हुआ है, और any drink prepared there from, या इसको लेकर के कोई ड्रिंक बना दी गई है, तो वो भी किसके अंदर काउंट की जाएगी, कैनबिस के अंदर काउंट की जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो चरस किसी भी रूप में हो, हिंदी में अपना समझने के लिए पाउडर, ऑयल, लिक्विड किसी भी रूप में हो, गांजा किसी भी रूप में हो, या इनका मिक्सचर मान लो खाने में मिला दिया तो भी काउंट किया जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि हम खाने मिला के खा रहे हैं तो हम खा सकते हैं, ऐसा नहीं है। ठीक है, ओके। नाउ ये तो था केवल कैनबिस या हेम्प। अब बात करूं cannabis plant means any plant of the genus cannabis. Cannabis genus का, जीनस समझते हो ना, जीनस और स्पीसीज बायोलॉजिकल नेम होता है बॉटनिकल, तो कैनबिस जीनस का कोई भी प्लांट होगा वो कैनबिस प्लांट कहलाएगा। क्लियर है? आगे आते हैं कोका डेरिवेटिव, इसका मतलब क्या है? क्रूड कोकेन। कोका में कौन आ गया? Cocaine, that is any extract of coca leaf, किसी भी तरह का एक्सट्रैक्शन हो कोका लीफ से, which can be used directly और indirectly for the manufacture of cocaine. ये लाइन इसी के आगे है बेटा, ठीक है ना। किसी भी रूप का कोका एक्सट्रैक्ट हो जो कि उसके पत्ते से आया हो, जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इस्तेमाल हो रहा हो कोकेन बनाने के लिए। देन एक्गोनाइन या ecgonine and all the derivative of ecgonine from which it can be recovered. Ecgonine नाम का केमिकल और उसके डेरिवेटिव, ठीक है ना, from which it can be recovered, या वो जिस किसी रूप से भी हमें मिला हो। Cocaine that is methyl ester of benzoyl ecgonine and its salt. तो यानी बेटा समझना, कोका डेरिवेटिव कौन कौन है जो कोका से डराइव होके आ रहे हैं। इसके अंदर क्रूड कोकेन आ गया, एक्गोनिन आ गया, कोकेन जो कि methyl ester of benzoyl ecgonine and its salt हो गए, ये भी इसके अंदर काउंट किए जाएंगे। All preparations containing more than 0.1% of cocaine, और वो सारी प्रिपरेशन जिसके अंदर कोकेन 0.1% से ज्यादा है वो कोका डेरिवेटिव में काउंट की जाएगी। क्लियर है? कोका लीफ, कोका लीफ से हम क्या समझेंगे? अब ये नहीं कि हाँ कोका लीफ मतलब इस प्लांट का जो लीफ है वो, उसके कई सारे मीनिंग है। The leaf of the coca plant except a leaf from which all ecgonine, cocaine and any other ecgonine alkaloid have been removed. कह रहा है कोका लीफ का मतलब है the leaf of the coca plant, ठीक है, कोका प्लांट का जो पत्ता है उससे कोका प्लांट का मतलब समझेंगे। एक्सेप्ट कोका लीफ में कौन काउंट नहीं होगा? मान लो इसी प्लांट की लीफ है लेकिन उसके अंदर से हमने ecgonine, cocaine and any other ecgonine alkaloid have been removed, लेकिन उसके अंदर से हमने पत्ते के अंदर से क्या कर लिया है, ये सारी चीजें रिमूव कर दी हैं। अब जो पत्ता बचा वो कोका लीफ के अंदर काउंट नहीं होगा, अब सब कुछ निकल गया मेन का मेन कंपोनेंट, तो कोका लीफ में काउंट करके क्या करेंगे उसको हम लोग? एनी मिक्सचर देयर ऑफ, इनसे मिला हुआ कोई मिक्सचर हो विद और विदाउट एनी न्यूट्रल मटेरियल, ठीक है, विद और without any neutral material. Neutral मतलब ऐसा मटेरियल जो कोई इफेक्ट नहीं डाल रहा है, खाना पीना हो सकता है, ठीक है, तो इसका कोई मिक्सचर हो सकता है पत्ते का, but does not include any preparation containing not more than 0.1% of cocaine. Same वो आ गया, किसी भी प्रिपरेशन में अगर 0.1% से ज्यादा है, ठीक है ना, तो हम उसे कोका लीफ में मानेंगे। मतलब इस पत्ते का टुकड़े की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है ना, पत्ते को लेकर डाल रहे हैं हम लोग, तो इस पत्ते को लेकर कोई मिक्सचर बना हो, इस पत्ते को हमने कहीं डाल दिया और वहां पर 0.1% ज्यादा कोकेन आ रही है, तो वो सब कोका लीफ के अंदर काउंट होंगी। बात समझ में आ रही है ना? यहाँ पे पत्ते को लेकर बात हो रही है, पत्ते के टुकड़े को लेकर के बात हो रही है। Coca plant means plant of any species of the genus Erythroxylon, ये नाम याद कर लेंगे, कैनाबिस एरिथ्रोजाइलॉन, ठीक है ना। कॉमर्शियल क्वांटिटी, बेचने वाली क्वांटिटी कितनी, आओ देखें जरा क्या है यहाँ पे। In relation to narcotic drugs and psychotropic substance, अगर हम लोग नारकोटिक ड्रग्स और साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस की बात करें तो means any quantity greater than the quantity specified by the central government by notification in the official gazette. यहाँ क्वांटिटी मेंशन नहीं की गई है और करनी भी नहीं है, ठीक है ना, वरना ये कुछ चीजें बैन होती है, मतलब आप ऑफिशियली मतलब इस तरह से हम नहीं बता सकते कि हाँ इतनी क्वांटिटी से नीचे रखो तो <laughs> कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो कमर्शियल क्वांटिटी क्या है, एक ऐसी क्वांटिटी है जो कहा है गवर्नमेंट ने कि इसके नीचे क्वांटिटी आप रख सकते हो, लेकिन जो इसके ऊपरी क्वांटिटी है वो कॉमर्शियल, वो बेची जा, मतलब कितनी क्वांटिटी को आप बेच सकते हो कॉमर्शियल, ठीक है ना, कॉमर्शियल कर सकते हो। कॉमर्शियल मतलब समझते हो ना, बेच सकते हो प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट के लिए ये नहीं कि आप किसी को भी ऐसे धड़ल्ले से बेच दोगे, बाकायदा लाइसेंस होता है, ठीक है, कैसे खेती करने का लाइसेंस होता है, फिर उसको आपको अथॉरिटी को ही देना होता है, अथॉरिटी उसको प्रॉपर केमिकल फैक्ट्री में बेचती है जहां से दवाइयां वगैरह बनती हैं, तो प्रॉपर अथॉरिटी होती है इसकी। आगे एक और टर्म आता है बेटा, कंट्रोल्ड सब्सटेंसेस। बच्चे यहां से बड़ा कंफ्यूज रहते हैं। कंट्रोल्ड सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंस जिनको कंट्रोल किया हुआ है। कंट्रोल किसको किया हुआ है? नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक्स को। क्लियर है? Means any substance which the central government may having regard to the avail-, available information as to its possible use in the production or manufacture of narcotic drugs or psychotropic substances or the provision of any international convention by notification in official gazette declared to be a controlled substance.
तो कंट्रोल का मतलब सिंपल क्या है, थोड़ा डेफिनेशन टेढ़ी हो गई है, थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं। मींस कोई भी substance which the central government may having regard to the available information, uh, as to its possible use in the production और मैन्युफैक्चर ऑफ नारकोटिक ड्रग्स। सीधी सीधी बात बोल दी, कोई भी सब्सटेंस, ठीक है ना, having regard to the available information as to its possible use, कोई इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट ने दे रखी है कि ये इंफॉर्मेशन है और हम लोग उस सब्सटेंस का यूज कर सकते हैं इन द प्रोडक्शन और manufacture of narcotic drugs and psychotropic substances. और यहीं तक याद कर लें काफी है। तो सीधी सी बात यह है, कोई भी सब्सटेंस जिसका यूज है इन प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चर ऑफ नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस में, सिंपल सा डेफिनेशन याद रखेंगे, any substance which is, uh, use in the production और मैन्युफैक्चर ऑफ नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस अकॉर्डिंग सेंट्रल गवर्नमेंट, वो हमारा कंट्रोल्ड है, मतलब उसके ऊपर कंट्रोलिंग की जाएगी। अब आगे कह रहा है to the provisions of any international convention, या कोई इंटरनेशनल कन्वेंशन हुई हो और वहां पे जो ब-, प्रोविजन दिए गए, प्रावधान दिए गए, ये, ये सब्सटेंस को हमें नारकोटिक में रखना है, मतलब कंट्रोल में रखना है। By notification in official gazette, या ऑफिशियल गैजेट में बोला गया हो कि ये सब्सटेंस हमारा कंट्रोल है, declare to be a control substance, ठीक है ना। तो कहने का तरीका है, हम अपनी सिंपल भाषा में मैंने समझा दिया इसको, इसी भाषा में आप लिख के आ जाएंगे, आपको नंबर पूरे मिलेंगे। मेडिसिनल कैनबिस, बेटा ये जो पॉइंट्स हैं ये डायरेक्ट जो अगर आप जाओगे ना नारकोटिक सब्सटेंस, तो वहां पे जो डायरेक्ट तुम उठाओगे जो पूरा ऑफिशियल गैजेट आया हुआ होता है, मैंने डायरेक्ट ये सेंटेंस वहां से लेता हूं मैं, और मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं तो जरूरी नहीं है कि आप बिल्कुल यही लैंग्वेज लिख के आए, आप समझ लिए हो, अपनी तरफ से लैंग्वेज बना के लिख सकते हो। अब मेडिसिनल कैनबिस क्या है? That is medicinal hemp means any extract और टिंचर ऑफ कैनबिस, ठीक है ना। मेडिसिनल कैनबिस क्या है? हम उसमें से कोई एक्सट्रैक्ट निकाल रहे हैं, किसमें से? हेम्प में से, और उसको दवाइयों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो मेडिसिनल कैनबिस कहलाती है। नारकोटिक ड्रग से क्या मतलब है? Means coca leaf, cannabis, opium, poppy straw include all manufactured drugs, और सारे के सारे जितने भी मैन्युफैक्चर्ड ड्रग है वो सब किसके अंदर आएंगे? नारकोटिक ड्रग्स के अंदर आएंगे, ठीक है। ओपियम का मतलब क्या है? ठीक है, तो कुछ ज्यादा खास नहीं है, समझ में आ रहा है, लेकिन इसका देख लेना कौन कौन से प्लांट हो गए। कैनबिस, कोका लीफ, यानी कि स्पीसीज कौन सी थी? Erythroxylum, then opium, poppy straw. Poppy straw क्या होता है कि भूसी टाइप की रहती है, ठीक है ना। ओपियम की बात करें, opium means the coagulated juice of the opium poppy. Opium को मैंने उसमें भी दिखाया हुआ है, किसके अंदर, फार्माकोग्नोसी में मैंने दिखाया था किस तरह से प्लांट होता है, ठीक है ना। उसके अंदर हम लोग इसे कट मार देते हैं तो यहाँ से हल्का हल्का क्या है, जूस निकलता है व्हाइट कलर का, ठीक है ना। तो कोगुलेटेड जूस, ऐसा जूस जिसे कोगुलेट कर दिया गया है, जमा दिया गया है, of the opium poppy and any mixture with और विदाउट एनी न्यूट्रल मटेरियल, या तो उसके अंदर न्यूट्रल मटेरियल हो अन्यथा ना हो। न्यूट्रल मतलब बता दिया, पानी, खाने पीना कुछ भी हो सकता है। Of the coagulated juice, coagulated juice का कोई मिक्सचर है, ठीक है, of opium poppy but does not include any preparation containing not more than 0.2% of morphine. ठीक है, बट ये तो हो गया यहां तक। अब एक लाइन और बना सकते हो, it does not include any preparation, इसके अंदर ओपियम के अंदर कौन नहीं आता, does not include any preparation containing not more than 0.2% of morphine. अगर उस प्रिपरेशन में 0.2% से ज्यादा मॉर्फिन नहीं है, समझ रहे हो ना, does not contain any preparation containing not more than 0.2%, 0.2% के नीचे तो इंक्लूड नहीं होगी, इसके ऊपर है तो वो ओपियम में इंक्लूड कर ली जाएगी। ठीक है ना, मॉर्फिन भी इसी का ही रूप है नारकोटिक सब्सटेंस का। ओपियम डेरिवेटिव जो उससे डराइव होके आते हैं, तो इससे कई सारी डेफिनेशन आती है। मेडिसिनल ओपियम, इसके अंदर मेडिसिनल ओपियम भी आ गया, that is opium which has undergo the process necessary to adapt it for medicinal use. यहां तक समझेंगे पहले, ठीक है। कह रहा है मेडिसिनल ओपियम, जो ओपियम किसी प्रोसेस से गुजरी हो और अब हम उसका क्या कर रहे हैं, मेडिसिनल यूज कर रहे हैं in accordance with the requirement, requirement के according of the Indian pharmacopoeia, Indian pharmacopoeia की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग और एनी अदर फार्माकोपिया या किसी और फार्माकोपिया के according notified in this behalf by the central government. ठीक है ना, इस बिहाफ में मतलब ओपियम डेरिवेटिव को लेकर के अगर कोई मेंशन है कि हाँ आप इस फार्माकोपिया को लेकर भी चीजें मेडिसिन बना सकते हो, तो वो भी ओपियम डेरिवेटिव के अंदर काउंट की जाएगी, whether in powder form, granulated form, otherwise और mixed form with neutral material, चाहे वो किसी भी रूप में हो, फिर वो ओपियम डेरिवेटिव में काउंट होगी। मेडिसिनल रूप है वो भी काउंट होगा। अब अगला देखते हैं, prepared opium, that is any product of opium obtained by any series of operation. कह रहा है कोई भी प्रोडक्ट बना हो ओपियम का, चाहे वो किसी भी ऑपरेशन से, किसी भी प्रोसेस से बनाया गया हो, design to transfer opium into an extract, ठीक है ना, और उसको इस तरह से डिजाइन किया गया है ओपियम को कि उसका एक्सट्रैक्ट निकाल करके सूटेबल बनाया गया है for smoking and the dross और अदर रेसिड्यू, ठीक है ना, for the smoking and the other residue, जो उसका और कुछ बच, बचा कुचा पार्ट है remaining after opium is smoked, या हमने कुछ एक्सट्रैक्ट मान लो ओपियम से निचोड़ निकाल लिया, उसको हमने स्मोकिंग के लिए यूज कर लिया, अब जो बचा कुचा पार्ट है उससे भी हम लोग स्मोक कर रहे हैं, तो वो सारी चीजें प्रिपेयर्ड ओपियम से क्या मतलब हो गया, हम उसके एक्सट्रैक्ट को निकाल करके स्मोकिंग में जो इस्तेमाल कर रहे हैं, या उसमें से एक्सट्रैक्ट निकालने के बाद जो बचा हुआ पार्ट है उसको भी अगर स्मोकिंग के लिए यूज कर रहे हैं तो वो भी ओपियम डेरिवेटिव में आएगा। ठीक है, ये लाइन यहां से हटा देंगे। Phenanthrene alkaloid namely morphine, codeine, thebaine and their salt, ये भी ओपियम डेरिवेटिव में क्योंकि उसी से बनते हैं। फिनेंथ्रीन अल्कोलाइड ये मार्क कर लेंगे। फिनेंथ्रीन अल्कोलाइड कौन कौन है, morphine, codeine, thebaine, thebaine and their salt, ये भी किसमें काउंट होंगे, ओपियम डेरिवेटिव में, ठीक है ना। अभी मैं बता दूंगा कि इसमें कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे तुम्हें याद करने ही करने हैं। Diacetyl morphine, that is the alkaloid also known as diamorphine और हेरोइन एंड इट्स सॉल्ट। हेरोइन आ गया यहां पर, ये भी ओपियम डेरिवेटिव, ओपियम से बनता है। All preparation containing more than 0.2% of morphine और कंटेनिंग एनी डाइएसिटाइल मॉर्फिन, वो सारी प्रिपरेशन जिसके अंदर 0.2% से ज्यादा मॉर्फिन है या उसके अंदर डाइएसिटाइल मॉर्फिन है, वो सब की सब ओपियम डेरिवेटिव यानी कि ओपियम से डराइव होने वाली चीजों के अंदर काउंट किए जाएंगे, ठीक है ना। सब कुछ मेंशन कर दिया। अब आप बात आती है ओपियम पॉपी। ओपियम पॉपी देखा ही है मैंने, कॉग्नोसी में दिखाया था, फूल जैसा होता है उसका, ठीक है। इसका मतलब क्या है, plant of the species Papaver somniferum L. तीन प्लांट आ गए, एरिथ्रोजाइलन, कैनाबिस और पेपेवर सोमनिफेरम। इसको तो हमने कोग्नोसी में भी बेटा अच्छे से किया हुआ है, ठीक है। तो कोई भी प्लांट होगा जिस जो पेपेवर सोमनिफेरम स्पीसीज का है या पेपेवर सोमनिफेरम नाम का है, तो वो सब पॉपी के अंदर काउंट होंगे। The plant of any other species of Papaver from which opium और any phenanthrene alkaloid can be extracted, यहां तक समझते हैं। कह रहा है कोई भी plant other than Papaver, Papaver से अलग हटके कोई दूसरा मर्जी प्लांट भले ही क्यों ना हो, ठीक है, जिसके अंदर से ओपियम या फिनेंथ्रिन अल्कोलॉइड को निकाला जा रहा है, ठीक है, and which the central government may by notification in the official gazette, और उसके बारे में सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑफिशियल गैजेट में बता रखा है कि भले ये पेपेवर फैमिली का नहीं है, पेपेवर जीनस का नहीं है, लेकिन इसके अंदर से ओपियम या दूसरे एक्सट्रैक्ट निकलते हैं, तो ये भी इसी के अंदर काउंट किया जाएगा। किसके अंदर? ओपियम के अंदर। बात समझ में आई? आ, ठीक है। पॉपी स्ट्रॉ, पॉपी स्ट्रॉ से क्या मतलब है? मींस ऑल पार्ट्स, कह रहा है सारे के सारे parts except the seed, seed को छोड़ के चाहे कोई भी पार्ट हो, of the opium poppy, opium poppy plant का सीड छोड़ दे, उसके अलावा सारे पार्ट आप after harvesting whether in their original form और cut, crushed, powder and whether or not juice has been extracted therefrom. कह रहा है कि पॉप जो प्लांट निकाला हमने उसके बाद हमने सीड हटा दो, सीड को छोड़ के पूरा का पूरा प्लांट, चाहे उसे पूरा पूरे प्लांट को हम पॉपी स्ट्रॉ बोल सकते हैं, और काट दिया हो वही पॉपी स्ट्रॉ रहेगा, उसे चूरा बना दिया हो, कटिंग बहुत महीन कर दी हो, पाउडर बना दिया हो तो भी पॉपी स्ट्रॉ के अंदर काउंट होगा। वेदर उसका जूस बना दिया हो, ठीक है, तो वो भी पॉपी स्ट्रॉ के अंदर ही काउंट होगा। स्ट्रॉ मतलब होता है एक तरह से भूसा टाइप का ना, कि हमने प्लांट लिया और उसको सीड निकाल के, जैसे नहीं भूसी होती है इस टाइप से, स्ट्रॉ का मतलब एक्चुअल वो होता है। बट पॉपी स्ट्रॉ के अंदर हम ये सारी बातें भी काउंट करते हैं, चाहे पीसा हुआ हो, प्लांट के टुकड़े हुई क्यों ना हो, प्लांट का पाउडर रूप ही क्यों ना हो, वो सब पॉपी स्ट्रॉ के अंदर डेफिनेशन के अंदर ही काउंट होंगे कि इसको हम पॉपी स्ट्रॉ ही बोलेंगे, ठीक है ना। साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस, ये डेफिनेशन अपनी इंपॉर्टेंट है।
Means any substance natural और सिंथेटिक, कोई भी सब्सटेंस जो कुदरती हो या आर्टिफिशियल हो, इंसान के द्वारा बनाया गया हो, और एनी नेचुरल मटेरियल और एनी सॉल्ट, कोई नेचुरल मटेरियल हो, किसी टाइप का सॉल्ट, सॉल्ट मतलब समझते हो ना, केमिकली जो बनाए जाते हैं, और प्रिपरेशन ऑफ सच सब्सटेंस या इस टाइप के सब्सटेंस की प्रिपरेशन या और material included in the list of psychotropic substances, या कोई किसी भी प्रकार का मटेरियल जो साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के लिस्ट में मौजूद है, स्पेसिफाइड इन द शेड्यूल, जो शेड्यूल में मेंशन है, वो सब के सब साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस कहलाएँगे। बात समझ में आ रही है? अभी हमारे पास पंद्रह डेफिनेशन है, बच्चे पूछेंगे सर इसमें से ये तो बता दीजिए, अब इतने सारे हम करें क्या? तो आओ फटाफट मैं एक झल नजर में तुम लोगों को बताता हूँ कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे पास, ठीक है। तो अगर पूरी पूरी डेफिनेशन याद नहीं होती बेटा, जो मैंने कहा ना, जो मैंने ब्रीफिंग की है, तो उसमें सीधे सीधे बोल सकते हो चरस, गांजा, इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है ना। तो इसमें एक कैनाबिस की यस करनी पड़ेगी हमको, कैनाबिस की डेफिनेशन। कैनाबिस प्लांट की नहीं करोगे तो चल जाएगा। Coca derivative, coca leaf, coca derivative करेंगे यहाँ पे हम लोग। देन कंट्रोल सब्सटेंस करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, जो करने ही करने हैं, जरूरी है। Narcotics drugs, ओपियम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें opium, opium, opium derivative, opium poppy, opium straw कर लेंगे, पॉपी भी मैंने मेंशन कराया था। और लास्ट में साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस। ये छह सात हैं, करना सारे ही हैं, लेकिन जो पहले बताया मैंने टिक मारे, इनको पहले कर लोगे आप, ठीक है ना। अब ऑब्जेक्टिव की बात करें, क्या उद्देश्य, ऑब्वियसली बात है, क्या उद्देश्य है, हम क्यों लाए ये एक्ट, खुद से सोचो, नशा बंद करना है, कंट्रोल करना है, मिसयूज ना हो वगैरह वगैरह, ठीक है ना। तो कॉमन सी चीजें हैं, कुछ छह सात पॉइंट, किसी भी टाइप का पॉइजन एक्ट हो, अपना ये हो, तो उसको अगर हम कंट्रोल करना चाह रहे हैं तो क्यों कंट्रोल करना चाह रहे हैं, तो कॉमन से वर्ड है, थोड़ा सा चेंज करके हम लोग उसको लिख सकते हैं अगर दिमाग से काम करोगे तो, ठीक है ना। तो कह रहा है to consolidate and amend the law relating to narcotic drugs. Consolidate मतलब मजबूत करना है हमें और अमेंड करने हैं, समय समय पर चेंजेस लाने हैं। The law relating to narcotic drugs, हम चाहते हैं कि जो narcotics drugs को लेकर के कानून है वो समय समय पर बदलते रहें, इस एक्ट होगा तभी कुछ कर पाएँगे, और इसको कानून को हम और मजबूत कर पाएँ, एक्ट होगा तो मजबूत कर पाएँगे। एक हमारे पास क्या रेफरेंस रहेगा कि देखो यहाँ पे लिखा है, इसके अकॉर्डिंग चलना है, ठीक है ना। Second, to make stringent provision, stringent मतलब होता है सख्त, सख्त प्रावधान for the control and regulation of operation. Obviously बात है ना, हमें सख्त प्रावधान बनाने हैं जिससे कि हम लोग कंट्रोल कर सकें, रेगुलेट कर सकें operation relating to narcotic drugs. Operation मतलब जो भाई क्या होता है, लोग लाइसेंस लेते हैं कि हम खेती करेंगे, फिर सरकार को बेच दिया जाता है वो, तो इसको लेके भी कायदे कानून सख्त होने चाहिए, ठीक है ना। To provide the forfeiture financial penalty, forfeiture मतलब फाइनेंशियल पेनल्टी, बेटा वर्ड याद रख लेना, कई बार क्या होता है ऑब्जेक्टिव में आ गया what are the forfeiture for narcotic drug, अब फोर फीचर पता ही नहीं तुम्हें क्या होता है, ठीक है, ये स्टैंडर्ड वर्ड है। तो फाइनेंशियल पेनल्टी, क्या पेनल्टी लगाई जाए अगर कोई लॉ को नहीं मानता है? Of property derived from और used in illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances. अगर किसी की प्रॉपर्टी, ठीक है ना, मान लो कोई इंसान है वो अपने घर से इलीगल काम कर रहा है narcotics drugs का, तो उसकी प्रॉपर्टी पकड़ी गई है कि उसमें ये सारे काम हो रहे थे, तो उसको क्या पेनल्टी लगानी है, ये कहाँ से पता चलेगा हमें? एक्ट के थ्रू पता चलेगा। टू प्रोहिबिट, रोकना है, कंट्रोल करना है, रेगुलेट करना है तो ऑपरेशन रिलेटिंग NDPS। NDPS यानी कि इस एक्ट को लेकर के जो ऑपरेशंस हैं कायदे कानून के लिए भी, तो भैया कमेटी बनेगी ना, कौन किसको क्या करना है ये भी तो देखना पड़ेगा, तो उस चीज के लिए भी हमको एक्ट लाना ही था। बात समझ में आ गई? ऑब्जेक्टिव बेटा आईएमपी है तुम्हारे लिए, याद करेंगे इसको। अथॉरिटीज एंड ऑफिसर्स, अब बात करते हैं कि आखिरकार यहाँ पे कौन-कौन सी अथॉरिटीज हैं और कौन-कौन से अधिकारी होते हैं, ठीक है। तो कह रहा है central government to take measures, to take measures मतलब हमको कुछ, आ, वो लेने हैं, क्या कहते हैं हम लोग, कुछ, आ, स्टेप उठाने हैं, कुछ कदम उठाने हैं, तो टेक मेजर्स, तो उसके लिए लिखा जाता है to take measures for preventing and combating. Combating मतलब उससे कंट्रोल करना है, combating abuse of the illicit traffic and narcotic drug etcetera. Central government take measure, central government को कदम उठाना है रोकने के लिए और कॉम्बेट करना है, रोकना है उसकी, कॉम्बेट होता है एक तरह से उसको खत्म करना है। एब्यूज ऑफ यानी कि जो मिसयूज हो रहा है ड्रग का, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं इसके लिए, the central government may if it is consider it necessary, तो सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो अगर जरूरत समझती है for the purpose of this act, इस एक्ट के मुताबिक बाय ऑर्डर, ठीक है ना, लिखने का तरीका है, इस एक्ट के मुताबिक ऑर्डर दे सकती है, पब्लिश कर सकती है ऑफिशियल गैजेट में, बताएगी बाकायदा, गैजेट करेगी कि हाँ देखो कि मैंने ये अथॉरिटी बना दी है, ठीक है ना, और है हिरार्की ऑफ अथॉरिटी, या मैंने एक हिरार्की बना दी कि टॉप पर ये होगा, इसके नीचे ये अथॉरिटी काम करेगी, इसके नीचे ये अथॉरिटी काम करेगी। हिरार्की, हिरार्की मतलब होता है चेन, हिरार्की मतलब होता है चेन, ठीक है। For the purpose of exercising, exercise मतलब कौन क्या करेगा, for the purpose of exercising, perform करने के लिए, such of the powers and functions of the central government. Central government है, मेरे पास अथॉरिटी है, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट हूं, मैं चाहता हूं कि ये सब कुछ कंट्रोल रहे, भाई मैं अकेला क्या कर लूंगा। भाई जो प्रधानमंत्री या चीफ मिनिस्टर होते हैं वो थोड़ा ना आगे खुद काम करते हैं, वो अपने नीचे कमेटी बना देंगे। अब मान लो अधिकारियों की एक बना दी, वो अपने नीचे एक कमेटी बना देंगे, तो सबसे लो लेवल पे तो भैया डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम होगा ना। बात समझ में आ रही है ना? तो बस अथॉरिटी इस तरह से काम बढ़ता है। तो अब क्या कर रहा है, कह रहा है कि हिरार्की बना दी जाएगी जो परफॉर्म करेगी काम Such of the powers and functions of the, अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पावर और फंक्शंस है वो नीचे अथॉरिटी में दे दिए जाएंगे, भैया तुम करो ये काम, ठीक है, फिर हमको रिपोर्ट कर देना, ठीक है, under this act for taking measures with respect to such of the matter. तो अथॉरिटी, अब वो यहाँ पे एक इंट्रो दिया गया है कि किस तरीके से भाई जो ऊपर तबके के लोग हैं वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाकर के, टाउन लेवल पे जाकर के काम नहीं कर सकते, तो अथॉरिटी क्या कर दी जाती है, बांट दी जाती है, आगे डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है, वो अपने नीचे कमेटी बनाएंगे, वो अपने नीचे कमेटी या कमेटी के नीचे कमेटी बना दी जाती है। अब कौन कौन से ऑफिसर्स हैं, किस तरीके से रहेगा, the central government shall appoint, central government appoint करेगी नारकोटिक कमिश्नर, जैसे पुलिस कमिश्नर होता है वैसे एक नारकोटिक का कमिश्नर अपॉइंट करेंगी, and may also appoint such other officer with such designations as it think fit for the purpose of this act. Commissioner सबसे हाई लेवल पे हो जाएगा, फिर उसके नीचे कुछ ऐसे अधिकारी भी अपॉइंट करेगी जो इस पर्पस के तहत हमें चुने जाने या इस पर्पस, इस एक्ट को परफॉर्म करने के लिए जरूरत है। The narcotic commissioner shall either by himself, जो कमिश्नर है वो खुद, और through officer subordinate to him, और थ्रू ऑफिसर, या खुद से या कुछ ऑफिसर्स लेकर के सबऑर्डिनेट हिम, मतलब एक तरह का अपना काम बांटेगा और अपने आप को टॉप पे रखेगा। Exercise all power and perform all functions relating to superintendence of the cultivation of the opium poppy, ठीक है ना। तो सारे पावर जो है वो बांटेगा, एक्सरसाइज ऑल पावर, उसको पावर जो दिए गए उनको परफॉर्म करेगा, सारे फंक्शंस करेगा रिलेटिंग टू सुपरिंटेंडेंस। सुपरिंटेंडेंस मतलब देखरेख करना किसका, cultivation of opium poppy, production कहाँ कितना उगाया जाएगा, कितना प्रोडक्शन होना है, and shall also exercise and perform such other powers and functions as may be interested. इसके अलावा कुछ और भी एक्सरसाइज मतलब परफॉर्म करेगा, करेगा कुछ पावर और फंक्शन को जो कि इंटरेस्टेड मतलब सौंपे जाएंगे उसको बाय the central government. इसके अलावा भी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कोई पावर उसको दी जा रही है, सौंपी जा रही है, तो उसको भी वो करेगा। तो बेटा this is the language of law, ठीक है। मैं उसको जैसे हिंदी में बता दे रहा हूं, आप ठीक इसी को अपनी साधारण लैंग्वेज में लिख देना। जैसे फॉर एग्जांपल कि central government will appoint a narcotic commissioner and narcotic commissioner by himself, और क्या या central government commissioner will appoint further more officers under him to perform all power and functions, ठीक है ना। The, the main functions of, uh, the main function of commissioner is relating to the superintendence या टू, uh, क्या कहते हैं उसको, to look after the cultivation, look after देखभाल करना या देख, देखना, cultivation and production of opium, ठीक है ना। तो इस तरीके से मन से बना करके जब लिखेंगे, ठीक है, तो अभी मैंने पूरा जो लैंग्वेज एक्चुअल है, कुछ बच्चे लर्न कर सक, करने की क्षमता होती है, कुछ बच्चों को चाहिए होता है कि नहीं सर जो लैंग्वेज है वही चाहिए, तो मैंने वो लिख दिया, और जो मैं समझाता जा रहा हूँ बेटा इसको आप अपनी लैंग्वेज में बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके कॉपी पेन लेके जरूर बैठ जाना, ठीक है, भले अभी हिंदी में लिख लेना, बाद में उसे इंग्लिश में अपना ट्रांसलेट कर लेना। बात समझ में आ रही है? ओके।
Now narcotic drugs and psychotropic substances consultative committee, अब ये कौन सी कमेटी की बात हो रही है? एक तो कमिश्नर हो गया, उसके नीचे ऑफिसर हो गए, अब दूसरा क्या है, कंसल्टेटिव कमेटी बनाई जा रही है। द सेंट्रल गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूट, कॉन्स्टिट्यूट मतलब बना सकती है by notification in the official gazette. अच्छा, जो भी काम करेगी ना वो, तो लिखा था by notification in the official gazette, वो ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देती है। अब गैजेट मतलब एक गैजेट मतलब होता है कि अखबार में नोटिफिकेशन दे देना, जहाँ से ये मान लिया जाता है कि अब भारत के हर आदमी को, आदमी नहीं ये गैजेट पढ़ा होगा, चाहे पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा हो, ठीक है। आपको ये नहीं कह सकता कोर्ट में जाकर के कि मैंने नहीं पढ़ा ना। गैजेट करने का मतलब हो गया कि आप एक एक इंसान को ये बात पता है, ठीक है। And advisory committee, advisory committee है ना जो एडवाइस करेगी, टू बी कॉल्ड, बनाई सक, कॉल्ड मतलब वो क्या होगा, बुलाई जा सकती है, बनाई जा सकती है। The narcotic drugs and psychotropic substances consultative committee, ठीक है ना, एक कमेटी बनाई जाएगी जो नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के ऊपर कंसल्ट करेगी। To advise the central government, जो सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करेगी on such matters relating to the administration of this act, जो ये एक्ट को कैसे सही तरीके से चलाया जाए इसके ऊपर एडवाइस देती है, है ना। हाई लेवल के ऑफिसर्स होते हैं, अधिकारी होते हैं, आई, आई एस वगैरह होते हैं ये लोग, ठीक है ना। The committee shall consist of chairman, इस कमेटी में एक चेयरमैन होगा, एंड सच अदर मेंबर, कुछ और मेंबर्स होंगे, नॉट एक्सीडिंग ट्वेंटी, लगभग इतने मेंबर होंगे कि बीस से ज्यादा ना हो टोटल, दस पंद्रह नौ अकॉर्डिंग नीड के अकॉर्डिंग रख लिए जाते हैं, ठीक है। The committee shall meet, committee meet मतलब मिलेगी, व्हेन रिक्वायर्ड, जब जरूरत है तो पूरे मेंबर्स को मैसेज किया जाएगा कि आओ मिलना है, कुछ बातें करनी है। To do so by the central government and कुछ ऐसा किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, and shall have power to regulate its own procedure, और इसके पास पावर है कि वो अपनी खुद की ही प्रोसीजर को रेगुलेट कर ले। अच्छा ये काम सही से नहीं हो रहा, हम इसको चेंज करते हैं, किसी ऊपर की जरूरत नहीं है, खुद ही अपने काम के कार्रवाई को या जो काम करने के तरीके हैं उनको चेंज कर सकती है। द कमिटी में, कमिटी चाहे तो if it deem it necessary, उसे लगता है कि जरूरत है, so to do for the efficient discharge of any of its function, ताकि उसने जो फंक्शंस उसको करने हैं वो एफिशिएंटली अच्छे से डिस्चार्ज हो सके, परफॉर्म हो सके। कंस्टिट्यूट वन और मोर सब कमिटी, वो अपने नीचे एक या एक से ज्यादा और कमिटी भी बना सकती है, and may appoint to any such sub committee, या ऐसी अपने अंडर और अपने नीचे और सब कमेटी को अपॉइंट कर सकती है। क्लियर है? The term of office filing casual vacancies, filling, sorry filing नहीं, ऑफिस का टर्म, वैकेंसीज जो उसके नीचे मान लो दस मेंबर रखने हैं तो उनको वैकेंसी भरनी है ना, वो वैकेंसी भरना है, अलाउंसेस कितना पैसा मिलेगा, and the conditions and restriction to which the committee may appoint a person, और कंडीशंस और रेस्ट्रिक्शन, क्या कंडीशन है क्या रेस्ट्रिक्शन है एक इंसान के ऊपर जो कमेटी में ज्वाइन हुआ करके, who is not a member of the committee, As a member of any of its sub committee shall be such as may be prescribed by rules made by the central government. वो सबके सब कौन इंसान रहेगा, कितना अलाउंस मिलेगा, ठीक है, कितने समय के लिए रहेगा, ये सारी चीजें प्रिस्क्राइब की गई हैं। Shall be as, shall be such as, वो इस प्रकार होंगी, किस प्रकार होंगी, जैसा कि लिखा गया है या कहा गया है, प्रिस्क्राइब बाय रूल्स, जो रूल्स बने हुए हैं बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रूल्स बनाए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग सारी वैकेंसी भरी जाती है, अलाउंस वगैरह मिलता है, रेस्ट्रिक्शन वगैरह लगती है, सारी चीजें उसके अकॉर्डिंग होती हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर एक कमिश्नर हो गया, एक कंसल्टेटिव कमेटी हो गई, दो हो गई, ठीक है, अथॉरिटी एंड ऑफिसर्स। आगे आते हैं। अब ये तो हो गया सेंट्रल की बात। सेम चीज जैसे सेंटर में था वैसे ही स्टेट। अब सेंटर वाला क्या करेगा, वो स्टेट को बोलेगा भैया चलो तुम बनाओ अपनी कमेटी बनाओ, ताकि स्टेट वाला फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चला जाएगा। ऐसे तो काम होगा। डिस्ट्रिक्ट वाला स्टेट लेवल को क्या करेगा, इन्फॉर्म करेगा, स्टेट वाला सेंट्रल लेवल को इन्फॉर्म करेगा कि हमारा ऐसा ऐसा काम हो रहा है। क्लियर है? आगे आते हैं। The state government may appoint such officers with such designation at is thinks fit for the purpose of this act. State government चाहे तो अपॉइंट कर सकती है ऐसे ऑफिसर, ठीक है, और कुछ ऐसे डेजिग्नेशन, ऐसे डेजिग्नेशन मतलब आईएएस है, कौन है, सेक्रेटरीट है, कौन है, ऐसे लोगों को लेकर के वो जो कि इस एक्ट के तहत फिट होते हैं। तो officers appointed under sub section 1 shall be subjected to general control and direction of the state government. ठीक है ना, जो सब सेक्शन 1 के तहत अपॉइंट किए जाएँगे वो किसके कंट्रोल में होंगे, जनरल कंट्रोल एंड डायरेक्शन, वो स्टेट गवर्नमेंट के दिशा निर्देशों के अनुसार काम करेंगे। क्लियर है? Prohibition, control and regulation. Prohibition क्या चीज प्रोहिबिट है, क्या कंट्रोल है और क्या रेगुलेट करना है। अब provision, prohibition of certain operation, no person without the permission of central government shall, क्या क्या चीजें मना है, तो कह रहा है कोई भी इंसान बिना परमिशन के सेंट्रल गवर्नमेंट के क्या क्या नहीं करेगा, कल्टीवेट नहीं करेगा, उगाएगा नहीं एनी कोका प्लांट और gather any portion of coca plant, ना उगाएगा ना इकट्ठा करेगा कोका प्लांट के किसी भी पार्ट को। Cultivate the opium poppy any cannabis plant, ना कल्टीवेट करेगा पॉपी प्लांट को, या इसको एक लाइन में लिख सकते हो बट पॉइंट लिखेंगे ज्यादा बेटर है। पॉपी प्लांट या कैनबिस प्लांट को ना उगाएगा ना इकट्ठा करेगा। प्रोड्यूस, ना प्रोड्यूस करेगा, ना मैन्युफैक्चर करेगा, ना रखेगा, ना बेचेगा, ना खरीदेगा, ना ट्रांसपोर्ट करेगा, ना स्टोर करेगा, ना यूज करेगा, ना खाएगा, ना कंज्यूम करेगा, या इंपोर्ट करेगा इंटर स्टेट, ना एक्सपोर्ट करेगा, ना इंपोर्ट करेगा इंडिया से, ना एक्सपोर्ट करेगा कहीं बाहर से एनी narcotics drugs और psychotropic substance except for medicinal और साइंटिफिक पर्पस। ठीक है, अगर मेडिसिनल साइंटिफिक पर्पस है तो उसके लिए क्या लेगा, परमिशन लेगा तो ठीक है, इसके अलावा किसी और चीज पर्पस के लिए वो कुछ भी नहीं करेगा। And in the manner And to the extent provided by the provision of this act, ठीक है ना। तो कहानी वही होती है, लाइन लिखने का मतलब होता है कि इस एक्ट के अंदर जो प्रावधान दिए गए हैं उसके तहत ऐसा कुछ भी नहीं करेगा जब तक कि उसे मेडिसिनल या साइंटिफिक पर्पस कर, अगर मेडिकल या साइंटिफिक पर्पस के लिए भी चाहिए तो उसके लिए भी लाइसेंस लेना होता है, ठीक है ना। तो ये सब चीजें प्रोहिबिट है, मना है, जो अपनी हेडिंग है ना प्रोहिबिशन, तो ये सब चीजें मना है, उसके अंदर ये तीन लाइनें लिख के आओगे। अच्छा, बाद में एक लाइन आती है जैसे कि और psychotropic substance except for medicinal and scientific purpose and in the manner, और इस तरीके से and to the extent provided, और किस हद तक करना है जो कि प्रोवाइड किया गया है प्रोविजंस ऑफ एक्ट, जैसा कि एक्ट के प्रावधानों में कहा गया है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, थोड़ा सा लैंग्वेज का खेल है, मैं बेटा इसीलिए स्पष्ट हिंदी में समझाता चल रहा हूं जिससे कि आप लोगों को चीजें क्लियर हो जाएं। Now power of central government to permit, control and regulate. Central government की क्या क्या पावर है, क्या किस चीज की परमिशन दे सकती है, किस चीज को कंट्रोल करेगी, क्या चीज रेगुलेट करेगी। तो ये तीन चीजें कंट्रोल होंगी, रेगुलेट होंगी और रोक-, रोकी जाती हैं, ठीक है। तो पहला परमिट एंड रेगुलेट, क्या क्या चीजें परमिट की जाएंगी और रेगुलेट की जाएंगी। तो क्या क्या चीजें परमिट या रेगुलेट होनी है, कल्टीवेशन, गैदरिंग, गैदरिंग मतलब इकट्ठा करना, of any portion of coca plant और the production, possession, sale, purchase, transport, import, export, ठीक है, यूज, कंजप्शन कोका लीफ। तो वही सेम चीज ऊपर वाली आ गई। तो यहाँ से अब तो ठीक है ना, एक पॉइंट पढ़ लिया तो इसमें भी आंसर वही आ गया। ऑब्वियसली बात है, हम नारकोटिक्स और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस पढ़ रहे हैं, जैसे मैंने कहा इसके बारे में काफी सारी बातें आप लोगों को पता है, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, अच्छा बात तो वही है, केवल यहाँ पे हम नाम किसका ले लेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट का, काम वही है सारे। Cultivation of the opium poppy, opium poppy को नहीं उगाना है। The production and manufacture of opium and production of opium, uh, poppy straw, ठीक है ना, ये काम नहीं करने हैं। The sale of opium, opium को बेचना नहीं है, ओपियम डेरिवेटिव को नहीं बेचना है, ठीक है ना। From the central government factory for export from India और sale to the state government और द मैन्युफैक्चरिंग केमिस्ट, ठीक है, इसके लिए बेचना नहीं है मतलब परमिट और रेगुलेट, ये सारे काम करने के लिए आपको क्या चाहिए। अच्छा, ये ऊपर वाले काम नहीं करने हैं, और अगर करने हैं तो क्या चाहिए आपको, परमिशन, और उसके ऊपर रेगुलेशन चलता है। रेगुलेशन मतलब रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, कितना करना है, क्या करना है। तो ये सारी चीजों के लिए परमिशन चाहिए होगी, और इनको गवर्नमेंट क्या करती है, देख रेख करती है कि हाँ तुम सही कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। कल्टीवेशन के लिए परमिशन चाहिए, गैदरिंग के लिए परमिशन चाहिए, ठीक है ना। कल्टीवेशन ऑफ ओपियम पॉपी के लिए परमिशन चाहिए, इसके ऊपर रेगुलेशन, कुछ रूल रेगुलेशन होंगे, कुछ टाइप के लाइसेंस होंगे, क्या लेना पड़ेगा लाइसेंस वो देखना पड़ेगा। सेल के लिए, ओपियम की सेल के लिए हमें परमिशन चाहिए, उसके कुछ लाइसेंस होंगे, कौन से होंगे देखने पड़ेंगे। ओपियम डेरिवेटिव के लिए, यानी कि ऊपर जो हमने जितनी डेफिनेशंस पढ़ी हैं उन सब की चीज़ों के लिए हमें परमिशन चाहिए और रेगुलेशन, कौन से लाइसेंस, कितने समय के लिए, कब रिन्यू कराना वगैरह वगैरह सारी चीज़ें होती हैं। मैन्युफैक्चरिंग के लिए चाहिए, पोजेशन रखने के लिए, ट्रांसपोर्ट, इंपोर्ट, इंटरस्टेट, फिर उन सब चीज़ों के लिए कंजप्शन या use of essential narcotic drugs, इन सब के लिए परमिशन चाहिए और रेगुलेशंस होते हैं। रेगुलेशन का मतलब सीधी सी बात है कौन सा लाइसेंस वगैरह हमें चाहिए होगा या किसी खास परमिशन की जरूरत है वो हमें लेनी पड़ती है।
मैन्युफैक्चरिंग, पोजेशन, ट्रांसपोर्ट, सारी चीजें साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस, एक नारकोटिक के लिए हो गया, सेम लाइन, दोनों लाइनें सेम है, एक नारकोटिक के लिए लिखी, एक हमने साइकोट्रॉपिक के लिए लिख दी, हमारे पॉइंट्स बढ़ गए। The import into India, export from India and transshipment, ship, एक शिप के रास्ते इधर से उधर ले जाना of narcotic drugs and psychotropic substance, इन सब चीजों के लिए हमें परमिशन चाहिए होगी। और कुछ रेगुलेशंस होते हैं, फॉर्म भरने पड़ते हैं, चेकिंग होती है, इंस्पेक्शंस होते हैं कि हाँ सही है कि नहीं है। फिर गवर्नमेंट क्या देती है, जो अथॉरिटीज होती है वो लाइसेंस दे देती हैं और फिर आप अपना काम कर सकते हैं। क्लियर है बातें? नाउ अब देखते हैं control on certain operations for both state and central government. क्या क्या कंट्रोल है। अब कंट्रोल में देखो वही बात आ जाएगी, बड़ा सिंपल सा है ये point. Empower the central government, ठीक है ना, एक तरह जो एक्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देता है to fix from time to time the limits within which licence may be given. ये टाइम टाइम पे लिमिट सेट करती है लाइसेंस देने के, कितने लाइसेंस देने हैं कितने नहीं देने हैं, इस साल के लिए इतने बहुत हो गए, ठीक है। May be given for cultivation of the opium poppy. तो भाई हर कोई ले लेगा फिर तो दिक्कत हो जाएगी ना, तो कितने लाइसेंस दिए जाने हैं, ठीक है, ओपियम पॉपी को उगाने के लिए या नहीं दिए जाने, उसकी बात चलेगी। Required that all opium the produce of land cultivated with opium poppy shall be delivered. क्या ये जरूरत है कि जितना भी ओपियम है जो प्रोड्यूस हुआ है हमारे कल्टीवेटेड, जो उगाई गई है लैंड के ऊपर with opium poppy, shall be delivered by the cultivators to the officers. वो सारा का सारा ओपियम पॉपी डिलीवर किया जाएगा ऑफिसर्स को, जो अथॉरिटी है। इसका ध्यान रखना बेटा, इसका बड़ा आ, कहते हैं ना, इसका इसमें बड़ा चक्कर होता है। जब आप उगाते हैं तो टाइम टाइम पर फाइनल जब ओपियम पूरा पकता है तो पूरा ऑफिसर्स आ करके ना प्लांट की काउंटिंग करते हैं, अच्छा ये दस प्लांट है, एक आध प्लांट भी गायब हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा हो जाता है उसके अंदर। प्लांट की काउंटिंग होती है, अगर कोई प्लांट गायब है तो उसका रीजन देना होता है बाकायदा, ठीक है। तो जितना भी उगाया है वो सबका सब जो ऑफिसर ऑथराइज है उनको देना होता है in this behalf by the central government. जो ऑफिसर्स ऑथराइज हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से उनको सारा का सारा सौंपना होता है। Prescribe the forms and conditions, ठीक है ना। तो कंट्रोल एंड सर्टेन ऑपरेशंस में क्या है, जो ये एक्ट है इसके तहत कुछ फॉर्म्स प्रिस्क्राइब किए गए हैं, कुछ कंडीशंस बताई गई हैं लाइसेंस के लिए for cultivation of opium poppy. Opium poppy का किस फॉर्म में लाइसेंस लेना है, किस रूप में लाइसेंस मिलेगा वगैरह वगैरह सारी बातें बताई गई हैं। And for production and manufacture of opium, manufacture का कितना प्रोडक्शन करना है, कितना मैन्युफैक्चर करना है, क्या फीस है that may be charge therefore, उसके लिए कितना फीस लगेगी। The authorities by which such licence may be granted withheld refused, ठीक है। अब जो अथॉरिटीज इस पर्पस के लिए रखी गई हैं वो रोक सकती हैं, मना कर सकती हैं, कैंसिल कर सकती हैं, and the authorities before which appeal against the order of withholding, refusal और कैंसिलेशन ऑफ लाइसेंस शैल लाई। ठीक है ना। तो जो अथॉरिटीज है वो चाहे तो अगर वो देखती है कि नहीं जिसने ये फॉर्म वॉर्म दिया है या फीस वगैरह भरी हो वो मतलब सही तरीके से नहीं है, तो वो उसके लाइसेंस को रोक सकती है, मना कर सकती है, कैंसिल कर सकती है। अच्छा, इसके खिलाफ हम लोग चाहें तो अपील कर सकते हैं, appeal against the order of withholding, कि भाई हमारा क्यों रोक लिया, रिप्लाई दीजिए हमें, हमारा क्यों मना कर दिया, हमारा क्यों कैंसिल कर दिया लाइसेंस, ठीक है ना। तो इसके लिए वो अपील भी कर सकते हैं ऊपर हायर अथॉरिटी या कुछ तरीके होते हैं उस एक्ट के तहत। फिर वो अथॉरिटी को जवाब देना होता है कि हमने तुम्हारा क्यों मना कर दिया, ठीक है। कंट्रोल ऑन सर्टन ऑपरेशंस, कुछ operations prescribed that opium shall be weighed, opium का वजन किया जाएगा, उसको एग्जामिन किया जाएगा, देख, देखा जाएगा कि सही है कि नहीं है, and classified according to its quality, और उसकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग क्लासिफाई किया जाएगा, and consistence by the officers authorised in this behalf. ये सारे काम जो इस काम करने के लिए जो पर्सन्स ऑथराइज्ड हैं ऑफिसर्स, वो लोग इस काम को करेंगे। और कहां से ऑथराइज हैं ये? सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। In the presence of cultivator at the time of delivery by the cultivator. ये सारा काम जिससे मान लो लेके आया कि हाँ इतनी खेती हुई भैया लो, अब जो ऑफिसर्स हैं वो क्या करेंगे, अच्छा जांचेंगे, पूरा पहले वजन करेंगे, फिर जांच पड़ताल करेंगे सही है कि नहीं है, कुछ गड़बड़ है क्या है, फिर क्वालिटीज होती हैं अलग अलग, उनको वो सेपरेट करती है, फिर पूरा रसीद रसीद बना करके उसको देती है कि भैया देखो इतनी हमने प्राप्त की है, इतनी हमने दी है। तो इसमें दोनों चीज़ें होती हैं। अगर मान ले किसी ने सपोज दे दी कि हाँ भाई हमने दस किलो इस कल्टीवेटर से लिया है, तो उसकी रसीद कल्टीवेटर के पास भी जो उसको संभाल के रखनी होती है, कल को कोई बात होगी तो कल्टीवेटर दिखा देगा भैया हमने दस किलो दिया था, इन लोगों ने कहाँ आधा आगे किया हमें क्या पता, इन्होंने तो रसीद दी है हमको, ठीक है ना भाई। अथॉरिटी भी तो गड़बड़ कर सकती है, महंगा होता ना बहुत ज्यादा। इंपावर द सेंट्रल गवर्नमेंट, ये एक्ट इंपावर करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को to fix from time to time the price to be paid to the cultivator for the opium delivered. ये एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देता है कि आप कितना पे करेंगे उस कल्टीवेटर को जिसने ये पौधा उगा करके आपको दिया है। Provide for weighment, examination and classification according to the quality and consistency of the opium received at the factory and the deduction, uh, from or addition to the standard price to be made in accordance with the result of such examinations. अब देखो यहां पर क्या है, थोड़ा सा बात को समझेंगे। ये जो एक्ट है ये प्रोवाइड कर, आ, इसके तहत है ना, कंट्रोल द सर्टन ऑपरेशन, ठीक है। यहां पर हमारा अगला ऑपरेशन क्या है, प्रोवाइड फॉर वेमेंट, हमें वेट करना है, एग्जामिन करना है, क्लासिफाई करना है according to the quality and consistency कि किस टाइप का है वो, of the opium received at the factory. जब फैक्ट्री में रिसीव करता है तभी यही सारे काम होंगे। एंड द डिडक्शन फ्रॉम और एडिशंस, एडिशन मतलब कुछ जो जोड़ा जा रहा है, अगर कोई एडिशन है तो या तो वो डिडक्ट करेगा, घटाएगा, या वो ऐड करेगा।
अगर कुछ है तो टू द स्टैंडर्ड प्राइस, जो स्टैंडर्ड प्राइस है उसमें कुछ डिडक्शन कर सकता है या एडिशन कर सकता है अगर करने को है तो, to be made in accordance with the result of such examination, ठीक है ना। जो प्राइस इस एग्जामिनेशन करने के लिए जो प्राइस वगैरह लगे हैं, ठीक है ना, उसको वो घटा सकता है या ऐड कर सकता है। And the authorities by which the decision with regard to the weighment, examination, classification, deduction और addition shall be made and the authorities before which appeal against such decision shall lie, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिंपल सी बात वही कह रही है कि, आ, कहा जा रहा है कि जब फैक्ट्री में दिया जाएगा तब भी हमारा क्या है, इसका वेट किया जाएगा, एग्जामिन किया जाएगा और उसमें अगर कुछ चार्जेस वगैरह लग रहे हैं तो वो चार्जेस उसमें ऐड किए जाएँगे या डिडक्ट कर दिए जाते हैं। ओके, ठीक है, आगे आते हैं। रिक्वायर्ड डेट, ठीक है, इस एक्ट के तहत जरूरत है डेट कि ओपियम को डिलीवर किया जाए by cultivator if found as a result of examination in the central government factory to be adulterated. कह रहा है कि ओपियम को डिलीवर किया जाएगा कल्टीवेटर को, कल्टीवेटर के द्वारा जो डिलीवर की गई है कल्टीवेटर के द्वारा, और अगर वो एग्जामिनेशन के दौरान पाई जाती है कि वो अडल्ट्रेटेड है, मिलावट है उसमें, may be confiscated by the officers authorities in this behalf, उसको फिर कॉन्फिस्केट किया जाएगा, पकड़ लिया जाएगा, जेल डाला जाएगा कि भाई मिलावट कैसे हुई इसके अंदर, ठीक है ना, अगर मिलावट पाई जाती है तो उसको जेल हो जाएगी, ठीक है। इस एक्ट के तहत प्रिस्क्राइब किया गया है the forms and conditions of licence, कौन से फॉर्म और लाइसेंस आपको लेने हैं, कौन सा फॉर्म भरना है, for the manufacture and manufacture drug, manufacture drug के लिए या मैन्युफैक्चरिंग के लिए हमें इसमें क्या है लाइसेंस वगैरह लेना पड़ता है। The authorities by which such licence may be granted and the fees that may be charge therefore, ठीक है। और इसके लिए क्या है, अथॉरिटीज हैं, उनको सामने जाकर के, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, नॉर्मली मेडिकल लाइसेंस के लिए हमें ड्रग इंस्पेक्टर के पास जाकर के लाइसेंस लेना होता है, तो वैसे ही इसके लिए आपको अगर कोई दवा बनानी है, ठीक है, मैन्युफैक्चर करना है, तो उसके लिए क्या है, आपको जो अथॉरिटी उसके लिए बोली गई है उस अथॉरिटी के पास जाकर के आपको फॉर्म सबमिट करना होगा और आपको लाइसेंस लेना होगा, ठीक है। इस एक्ट के तहत प्रिस्क्राइब किया गया है forms and conditions of licence और permit for the manufacture, possession, transport, import, export, यानी कि आपको क्या करना है, परमिशन चाहिए मैन्युफैक्चर करने के लिए, रखने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए, इंपोर्ट करने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए, सेल करने के लिए, परचेज करने के लिए, कंजप्शन, यूज करने के लिए। यूज करने के लिए मतलब होता है कि कई बार कुछ प्रॉब्लम्स होती है, बीमारियां होती है जिसमें आपको यूज कर सकते हो, ठीक है। और use of psychotropic substances, the authorities, अब यूज कंजप्शन के लिए मतलब हम नहीं, मान लो कोई हॉस्पिटल है जो कि पागलों का हॉस्पिटल है, तो वहां पे तो क्या चलेंगे, नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक्स चलेंगे, तो उनको परमिशन लेनी होती है कि भाई देखो ये खिलाई जाएगी ये दवा के रूप में, ऐसे नहीं, ठीक है, दवा के रूप में।
Use of psychotropic substances, the authorities by which such licenses or permit may be granted and fees that may be charged therefore, ठीक है। और अथॉरिटी जो इसके लिए आ, बनाई गई है उसको जाकर के आपको चार्ज देना पड़ेगा, फीस देनी पड़ेगी और वो आपको लाइसेंस दे देगी, ठीक है। इस एक्ट के तहत प्रिस्क्राइब किए गए हैं ports and other places. Ports जहां से शिप्स वगैरह जाते हैं वो खास पोर्ट्स हैं, वहीं से ही उन्हीं पोर्ट्स के द्वारा ही आप क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, किसी और पोर्ट के द्वारा नहीं। कुछ जगह बोली गई हैं, उन्हीं जगहों के द्वारा आप वहां पे स्टोर वगैरह करेंगे, जो भी चीजें होंगी। At which any kind of narcotic drugs और psychotropic substance may be imported into India और एक्सपोर्टेड फ्रॉम इंडिया। खास जगह डिसाइड की गई है कि इसी जगह पर आप अपना माल विदेश से मंगा सकते हैं और यहां से अपना माल विदेश भेज सकते हैं, उसके अलावा कोई और जगह से नहीं करेंगे, ठीक है। और ट्रांसशिप, ट्रांसशिप मतलब वही शिप में, जहाज में ले जाना इधर उधर। The forms and conditions of certificate, authorization and permit as the case may be for such, कह रहा है इसके लिए जो फॉर्म्स हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, अथॉरिटी है या परमिशन है, चाहे जो मर्जी जैसा भी चीज आपको जरूरत है, ठीक है ना, वो सब क्या है इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए अथॉरिटीज इसके लिए दी गई हैं। उसके पास जाकर के आपको क्या करना है, फीस जमा करनी है और जो चार्ज है वो देना है, और अथॉरिटी जो आपको बनाई गई है इस चीज के लिए वो आपको इस चीज के लिए लाइसेंस दे देगी। सीधी सी कहानी, हर बार का मतलब यही निकलता है। बात समझ में आ रही है? चलें अब बात करते हैं ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज की। तो हेडिंग्स याद होगी ना बेटा, इसको मैं फिर कह रहा हूं, थोड़ा लैंग्वेज डायरेक्ट मैंने जो आ, उसकी लॉ की लैंग्वेज थी उसी को यूज किया हुआ है, तो आप इसको याद करने की कोशिश ना करें, जो लोग याद कर सकते हैं अच्छी बात है, अदरवाइज जो मैंने समझाया है सिंपल भाषा में आप उसकी लैंग्वेज बना करके लिखें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना। अपनी ये हेडिंग भी कवर हो गई। अब आते हैं ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज। क्या क्या ऑफेंसेस हैं, क्या क्या पेनल्टीज हैं। फॉर कंट्रावीनिंग, कंट्रावीनिंग मतलब उल्लंघन। अगर आप उल्लंघन करते हैं किसी भी प्रावधान के, एक्ट के प्रावधान का और रूल्स का, तो आपको जेल, इंप्रिजनमेंट मतलब जेल। लिखते जाइए बेटा, जो मैं टिक करता हूं लिख नहीं रहा हूं, हिंदी में बता रहा हूं, मतलब आप पॉज करके वीडियो को लिखते जाइए, इसलिए कहता हूं कॉपी पेन लेके बैठा करो। बैठे हो कॉपी पेन लेके? नहीं बैठे होगे, पढ़ो फिर देखना वीडियो, हमें क्या है <laughs> बार बार देखो, ठीक है। कॉपी पेन लेके बैठोगे बेटा तो कुछ खास खास वर्ड होते हैं ना, उनको लिख लोगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। इंप्रिजनमेंट मतलब जेल, ओके, 10 से 20 साल के लिए हो सकती है, ठीक है, करो चले 10-20 साल के लिए, क्या दिक्कत है <laughs> ओके, मतलब तुम लोग नहीं, जो लोग करते हैं वो लोग जा सकते हैं, ठीक है। एंड फाइन, जुर्माना लग सकता है from 1 lakh to 2 lakh rupees can be imposed. Impose मतलब थोपना, 102 लाख रुपए का जुर्माना थोप दिया, लगा दिया। इन सर्टन केसेस, कुछ खास तरह के केसेस में rigorous imprisonment will be 15 to 30। Rigorous मतलब कोई उसमें तो कोताही नहीं, बस रहो जेल में, ना बाहर निकलोगे, ना उसमें जमानत है, ना कुछ है। एंड फाइन लग सकता है 1.5 लाख से 3 लाख तक का। इलीगल पोजेशन, आप अपने पास रख रहे हैं और आपके पास कोई भी लाइसेंस नहीं है रखने का। कोकेन, मॉर्फिन, ये पनिशेबल है और जेल हो सकती है अप टू 1 ईयर और फाइन हो सकता है या दोनों हो सकते हैं।
Failure to keep accounts और submit returns as required by law, ठीक है ना। फेलियर टू कीप अकाउंट, आपने लाइसेंस वगैरह ले रख-, रखा है और आपने अपना अकाउंट पूरा क्लियर नहीं है, कितना आपको मतलब कल्टीवेट किया है, क्या क्या जो भी अपना अकाउंट, अकाउंट होना चाहिए था वो आप प्रॉपर नहीं कर पाते हैं, जैसा कि कहा गया था लॉ के द्वारा, जैसे कि आपने लाइसेंस लेते वक्त साइन किया था कि हाँ मैं सारे कायदे कानून मानूँगा, आपने नहीं माने, आपने मनमानी करी, लालच में कुछ बेच दिए दो चार पौधे, तो आपको जेल हो जाएगी छह महीने से लेकर के, या फाइन लग सकता है, ठीक है। Failure to produce record, licence, permit, authorisation etcetera, या आप क्या करते हैं लाइसेंस वगैरह आया अथॉरिटी जांच करने के लिए, आप लाइसेंस नहीं दिखा पा रहे हैं, लाइसेंस कहाँ है आपका, मिल ही नहीं रहा है, आपने उसने कहा कि रिकॉर्ड दिखाओ अपने, आप रिकॉर्ड आपके गायब हैं, आपने मेंटेन नहीं किए। On demand by authorised person, है ना, कोई ऑथराइज्ड पर्सन आया चेकिंग करने के लिए और उसने कहा ये सब दिखाइए, आप नहीं दिखा पाए, ऐसी स्थिति ये भी पनिशेबल है विद इम्प्रिजनमेंट, यहाँ पे जेल हो सकती है पांच साल के लिए या फाइन लग सकता है और जेल दोनों हो सकता है। Person who are convicted outside India, अगर कोई इंडिया के बाहर दोषी पाया जाता है for offence will be liable to enhanced punishment for subsequent offences of such kind, ठीक है। तो अगर वो इंडिया के बाहर है और फिर उसको further liable to enhanced punishment, उसकी पनिशमेंट बढ़ा सकती है फॉर सब्सिक्वेंट ऑफेंस, अगर वो इसी टाइप का ऑफेंस दोबारा करता है तो उसकी पनिशमेंट और ज्यादा बढ़ाई जा सकती है। Substance with which offences can be committed will be seized, जो सब्सटेंस उसके पास पाया जाएगा, ठीक है ना, उसको सीज कर दिया जाएगा। उसको सीज करने का मतलब है उससे छीन लिया जाएगा और ताले में बंद कर दिया जाएगा कि हाँ ये आपके पास से मिला है। फिर उसके बाद तो गवर्नमेंट उसको क्या करती है वो बात की बात है, ठीक है। तो ये कुछ क्या है ऑफेंसेस एंड पेनल्टी जो अपने पास हेडिंग थी, ओके। और ये चैप्टर अपना खत्म हो जाता है। काफी अच्छा चैप्टर था, इसमें बहुत सारे टर्म्स हैं बेटा, लॉज में मैं शुरू से बताता आ रहा हूँ, बहुत सारे टर्म्स हैं, मैं डायरेक्ट लॉज जो अपने उसमें आते हैं, क्या कहते हैं, पब्लिश होते हैं, उन्हीं से सीधा सीधा लैंग्वेज उठकर यहाँ पे डालता हूँ मैं, जिससे क्या है कि एग्जैक्ट बात समझाई जा सके, ठीक है। और जो समझाता हूँ उसको आप हिंदी में अपना या इंग्लिश में अपना जैसा भी है लिख सकते हैं। बात बाकी इसकी पीडीएफ यहाँ मिल जाएगी, है ना, डिस्क्रिप्शन में। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो अगर, और ये अपना मस्त ऐप है जिसका आप यूज कर सकते हैं और अच्छी प्रैक्टिस करने के लिए। बात बाकी क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.